Call ended problem solve in Redmi phones. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी अपने रेडमी के फ़ोन में किसी को कॉल कर रहे हैं और आपको आ रही है इस तरह की प्रॉब्लम, तो जैसा कि आप देख सकते हैं हम किसी को कॉल लगाते हैं तो
यहाँ पर इस तरह से कॉल एंडेड हो जाती है। तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए जानते हैं। तो सबसे पहले आपको चेक करना है वो नंबर जिस नंबर पर आप कॉल कर रहे हैं, यहाँ पर वो नंबर अगर गलत है तो आपको इस तरह की प्रॉब्लम आ जाती है। और दूसरी चीज़ आपको चेक करनी है आपकी सिम में बैलेंस। अगर आपकी सिम में रिचार्ज या फिर बैलेंस भी नहीं होता है तो भी ये प्रॉब्लम आ जाती है। अगर ये दोनों चीज़ें ठीक हैं तो आपको अपने मोबाइल में कुछ सेटिंग्स कर लेनी है। तो यहाँ पर सेटिंग्स को ओपन कर लेते हैं और सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर तीसरे या चौथे नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा SIM card and mobile network. इस ऑप्शन पर टच कर दीजिए और उसके बाद यहाँ पर आपको जिस भी सिम से ये प्रॉब्लम होती है उस सिम पर टच कर दीजिए। तो यहाँ पर हमारी ये जियो से प्रॉब्लम होती है तो जियो पर टच कर देते हैं और यहाँ पर ओपन करने के बाद इस तरह से इंटरफेस आएगा। आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम्स का, यानी कि एपीएन सेटिंग्स। तो एपीएन सेटिंग्स पर टच कर दीजिए। नीचे के रीसेट का ऑप्शन होगा, रीसेट पर टच कर दीजिए। यहाँ पर ये restoring default APN settings show होगा। दो तीन सेकंड्स का वेट कर लीजिए, उसके बाद ये कंप्लीटेड हो जाएगा। कंप्लीट होने के बाद आपको बैक करना है। यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप का, इस पर आपको टच कर देना है। और यहाँ पर आपको ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा four G, three G, two G या फिर प्रेफर एल टी ई। आपके फ़ोन में जो भी पहला ऑप्शन दे रखा है वो सेलेक्ट कर लीजिए। ये करने के बाद मोबाइल नेटवर्क में जाइए, यहाँ पर आपको ये वाला ऑप्शन ज़रूर चालू कर देना है। बैक करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा वोल्टी इनेबल या फिर वोल्टी एच डी कॉल्स या फिर वोल्टी कॉल्स, आपको ये वाला ऑप्शन भी चालू कर देना है। ये करने के बाद बैक आइए, यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है। सिम सेटिंग्स में एक ऑप्शन होगा डेटा रोमिंग का, आपको डेटा रोमिंग पर टच कर देना है और यहाँ पर इसे ऑलवेज़ पर सेलेक्ट कर लीजिए, यानी कि ऑन कर दीजिए। ये सब सेटिंग्स करने के बाद अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट करिए, उसके बाद आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी।